Hello Students, Tally Prime 3.0 की कलास नंबर सोडा में आप सभी का स्वागत है और आज की इस कलास में हम सीखने वाले हैं यह हम Tally Software में Bank का Reconsolations किस परकार से करते हैं यह सारी बाते हैं आज की इस कलास में हम Bank Statement के दवारा और Tally Software के अंदर हम आपको Live और Practical तरीके से समझाने वाले हैं तो वीडियो को End तक जरूर देखना कोई वीडियो का Skip मत करना तो वीडियो की सुरुआत करें उसे पहले आपसे चोटा सानवेदन भी है अगर आप इस चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना क्योंकि आगे भी आपको इस चैनल पर इसी टैप की वीडियो लगातार मिलती रहेगी तो शुरुआत करते हैं आज की स्कलास की तो वीडियो कम थोड़ा प्रैक्टिकल तरीके से समझने के लिए हमारे पास है एक तरीक एका एकसल में ये बैंक का स्टेटमेंट आपके पास बैंक कोई भी हो सकता है सेम प्रसेस से सभी बैंक का रीकंसिलेशन करने का तरीका टेली सॉप्ट्वेर के अंदर अब मैंने टेली सॉप्ट्वेर के अंदर भी बैंक में कुछ ट्रांजेक्शन कर रखी है सबसे पहले हम बैंक को ओपन करते हैं अकाउंट बेंगे लेजर पर जाएंगे और मैं यहाँ पर मेरे बैंक का लेजर ओपन करता हूँ तो मेरी यहाँ पर कुछ आप देख सकते हो अगस्त मन्त के अंदर यह कुछ त्रान देख समस्ते हैं और मेरे टेली सॉप्ट्वेर के अंदर बैंक के अंदर 85,488 रुपे का बैंक बलेंस है लेकिन अगर हम स्टेटमेंट को देखे हैं यह स्टेटमेंट हम मान की तो तेरे बैंक ने हमारे को दिया हुए और बैंक कह रहा है भी आपके अकाउंट के अंदर 86,989 रुपे अभी तक पड़े हैं लेकिन हमारा सॉफ्ट्वेर कह रहा है यानकि हमारी बुक्स कह रही है भी आपके अकाउंट के अंदर 85 यानकि बैंक अभी भी पैसा हमारा ज्यादा शो कर रहे है जबकि ज्यादा शो नहीं करना चाहिए जितना हमारा books के अंदर आ रहे हैं उतना ही हमारा पैसा statement के अंदर होना चाहिए अब यह जो हमारी books वर्सेज जो हमारी account statement होती है bank की इन दोनों में जो difference होता है वो यह मारा bank reconciliation में करना होता है भी difference आने का reason के हैं तो सबसे पहले हमने bank की laser के transaction को आपको open कर लेना है और साथ के साथ अगर आप balance रणिंग balance शो करना जाते हो तो आफ एफ बार प्रेस करो और यहां पर running शो running balance का option आएगा इसको आपको yes करने जैसे हम इसको yes करेंगे तो आपका इस तरीके से साथ में balance भी शो करना स्टार्ट करेंगा जैसा कि हमारा यहां पर इस excel के अंदर भी closing balance साथ के साथ आ रहा है तो इसके लिए में reconcile करना है यानि कि ऐसी कोई भी transaction आपकी हो सकती है जो आपके books में है लेकिन वो bank statement के अंदर शोनी कर रहे है तो क्या हमें bank statement के coding चलना चाहिए या हमारी books of accounts के coding हमें काम करना चाहिए तो सबसे फिर हमें reconcile के option पर हमें पर क्लिक करने के बाद आपकी वो सारी transaction यहां पर show करेगी ठीक है लेकिन अब हम कह सकते है जैसा कि मारे पास एक अगस्ट को एक transaction है केस हमने deposit कराएव है पचास जार देगा तो यहां पर भी एक अगस्ट क्योंकि जो केस की जो transaction होती है वो almost same day मारी bank में होती है यहनकि एक तारीक की जो हमारी transaction है यह हमारी मेज होगी उसके बाद में हमारे पास एक transaction है दो तारीक के अदर हमने ABC कंपनी को check के थुरू payment किया ह 25 रुप एगा ठीक है और यह हमारा दो अगस्ट को हमने payment करिया हमारी books of account के यांकि दो तारीक के हमने check issue कर दिया लेकिन अब यह payment आपकी bank में दो तारीक के बाद दो में हो सकती है तीन में यानि कि check date के बाद में कभी भी हो सकती है लेकिन bank state में यह दो तारीक को आपके पै तो हमें bank के according हमारी यहाँ पर date को change नहीं करना है bank की date आपकी कुछ भी हो सकती है लेकिन हमें यहाँ पर bank की date आती है वो date हमें लिकने भी जो हमने दो अगस्ट के अंदर जो check हमने हमारे supplier को दिया था उसने वो check अपना तीन तरीको bank में फर्जेंट किया था जिसकी वो जैस बारी एक अगस्ट 2023 यहाँ पर bank date लिख देए एक अगस्ट को हमने entry करी थी और एक अगस्ट कई bank में पास हो जूँकी entry अब यहाँ पर तीन अगस्ट यह बुक्स के अंदर बारी 2 तारीक यह तो यहाँ पर bank date लिख देंगे 3 अगस्ट को इसी तरीकिए सामने तीन तारीक क अगस्त को दिखते जएगे उसके बाद में जो जो हमारी ट्रांजेक्शिन हैं पर में है इसको में हाइलाइट कर देंगे यहां से आ है तकि हमें पता चले भी पूरी स्टेटमेंट वारी काम पर डिफरेंस आ रहा है उसके बाद में हमने 5 अगस्त को हमारे पास एक पेमेट रिसीप्ट होई है 2000 रुपए की ठीक है लेकिन ये भी बैंक में ये मारे पास में ओनलाइन है जो 2000 रुपए आ गिये है तो यहाँ पर भी हम डेट 5 अगस्त ही भी खेंगे उसके बाद में next transaction थी हमारी books के अंदर 6 अगस्त को हमने payment करी है 3312 रुपए की और वो 3312 account statement के अंदर आ रही है 8 अगस्त को तो यहाँ पर हम तारीक लेखेंगे 8 अगस्त को इसको भी हमने highlight कर दिया उसके बाद में next transaction हमारी है 7 अगस्त को बैंक के अंदर आई है 9 तरीको अब यह date आगे पिछे होने का कारण को बैंक के अंदर छुटियां गयो सकती है या किसी दूसरे प्रांच का चेकना जहां से कोई भी reason हो सकता है आपका बैंक में payment late आने का तो bank date हमारी है 9 अगस्त ठीक है उसके पहले हमारी पास एक पंदरा सुरुपे की payment की entry है लेकिन वह पंदरा सुरुपे की payment की entry हमारे को यहां पर बैंक में show नहीं कर रही है तो इसके आगे एक पर हम date नहीं लिखेंगे ठीक है उसके बाद में हमारी 8 अगस्त को हमने एक receipt हम हमारे पास और आई है 500 रुपे की और वह 500 रुपे हमारी bank statement की coding हो 10 तरीक के अंदर आई है bank के अंदर पेशा तो हमें books की date चेंज नहीं करनी हमें reconcile के अंदर वो date आगी है उसके बाद के अंदर हमने 10 अगस्त को एक payment करी थी 500 रुपे की books date हमारी 10 अगस्त की है और bank के coding वो हमारी date है जो 14 अगस्त की है तो हम यहाँ पर 14 अगस्त को enterprise करेंगे अब यह हमारी सारी transaction जो हमारी statement के अंदर थी वो सारी के सारी हमने यहाँ पर reconcile कर लिए ठीक है और यह जो single amount आपकी 1500 रुपे की है वो आपने books में तो entry कर दी लेकिन आपके जो supplier है वो अभी तक इस check को bank के अंदर present उसने नहीं किये जिसकी वजह से आपकी books के coding तो आपको ल एंटर प्रेस करने के बाद अब हमें क्या पता लगा अब वापीस हम जैसे हमने bank statement को open किया books के अंदर यहाँ पर आपको वो date नहीं दिखेगी हम जैसी इस reconcile पर जाएंगे तो reconcile करने के बाद में आपके पास में वो date यहाँ पर option खाली आपको दिखता रहेगा यानकि यह entry आपके books के अंदर अभी नहीं है और लेकिन यहाँ पर अभी भी यह 14 अगस्त की entry भी दिखा रहे हैं क्यों दिखा रहे हैं क्योंकि अभी तक हमारे books के इंदर इंट्री हमने 10 अगस्त करी विए तो यहाँ पर अगर हम कोई एक transaction इस 14 अगस्त के आगे की भी हकर हम करेंगे तो उसके बाद में किया हमारा date 14 अगस्त वाली जो entry है वो यहाँ पर show नहीं करेगी अमारी जह हम एक entry करते हैं 15 अगस्त कंदर यह 16 अगस्त कंदर में एक entry करते हैं बैंक में केस जमा करवाने की 16 अठ हम लेते हैं और यहाँ पर हमने केस जमा करा दिया 100 रुपीज इंट्रफेस करते हम इसको यहाँ पर accept कोड़ा लेंगे यह हमने 16 अगस्त के अंदर एक entry करते हैं वापिस हम बैंक के statement को open करते हैं डिस्प्ले पर जाएंगे अकाउंट्स बुक पर जाएंगे और लेजर पर जाएंगे यहाँ पर हमने बैंक को open कर लिया वापिस हम reconcile के option प देंगे भी हमारी books के अंदर भी 16 अगस्त को date है और यह आपकी bank की statement के अंदर 16 अगस्त की है तो जैसे हम इसको यहाँ पर bank की date डालते जाएंगे तो reconcile के अंदर आपकी वह single entry आपको यहाँ पर दिखेगी बार बार जो अभी तक आपके bank के अंदर present नहीं है इससे क्या होग यह bank के अंदर यह जो 14 अगस्त को entry है और हमने 10 अगस्त वाली entry को यहाँ पर हम date change करने ऐसा बिल्कुल भी नहीं करने books को आपको बिल्कुल भी नहीं लाना है books की date आपको वही रखनी है reconcile के अंदर आप अपनी date डालते जाओगी यह जो हमारी amount है यह bank के अंदर कौन सी date को reflect हो रही है तो इस तरीके से हम bank की यह सारी transaction पास कर सकते हैं तो अगर आपके पास बहुत सारी ज्यादा transaction है तो आप इसका auto reconcile ही भी हम use कर सकते हैं auto reconcile के लिए आपको काफी मैने थोड़ी सी करनी पड़ सकते हैं इसके लिए आपका Microsoft Excel के अंदर expert होना जुरूरी है तो इसके लिए अब जब भी हम bank का laser create करते हैं इस पर हम जाएंगे state bank of India पर हम जाएंगे उसके बाद हम F बारा प्रेस करेंगे तो यहां पर कुछ option हमारे पास आ जाएंगे बैंक से रिलेटर के तो यह option आपके पास में यहां पर हाइलाइट हो जाते हैं जिसको यह टेली software आज़े support करते हैं यहां पर हम इसका path है जो देरना पड़ते हैं और उसके बाद में जो हमारे books के अंदर entry आ रही है और जो statement के अंदर आ रही है उन दोनों का यह difference आपका auto-requence के अंदर set करते हैं लेकिन इसके लिए आपको Microsoft Excel का knowledge होना चाहिए proper तक कोई भी error नहीं आएगी अगर आपके बहुत सारी transaction होती है तो कापी बार यह टेली आपका एक परसेंट भी error नहीं आएगा तो I hope कि इस वीडियो से जरूर आपको कुछ सेखने को मिलाए वीडियो कर आपको पसंद आई तो जरूर लाइक करना चैनल को भी आप जरूर सब्स्राइब करना और वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेर जरूर करना